अपने पिछले वीडियो में हमने इंटरप्रिटेशन के इंटरनल एड्स के बारे में, इनकी मीनिंग, इनके डेफिनेशन, इनके टाइप्स, इनके लिमिटेशंस और उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट केसेस के बारे में बात की थी। और आज के इस वीडियो में हम इंटरप्रिटेशन के external aids या बाहरी सहायता के बारे में बात करने वाले हैं। तो बिना किसी अनावश्यक भूमिका के चलिए आरंभ से प्रारंभ करते हैं। एक कोर्ट Law के इंटरप्रिटेशन के टाइम पे external aids की सहायता तब लेता है, बाहरी सहायता तब लेता है जबकि इंटरनल एड्स सफिशिएंट नहीं होते या इनसे प्रोविजंस का एक सफलतम मतलब, उचित मतलब नहीं निकलता। यानी कि ये जब इनसफिशिएंट होते हैं किसी भी Law के बारे में इंटरप्रिटेशन देने में, उनके बारे में एक्सप्लेनेशन देने में, तब कोर्ट उस समय external aids की सहायता लेता है। अब external aids के अंतर्गत कौन-कौन सी चीज़ें आती हैं, जिनमें सबसे पहला पॉइंट हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड का मतलब ये हुआ कि जो Law मेकर्स थे उन्होंने क्या सोचकर कहाँ से उनको आइडिया आया था ऐसा Law, ऐसा प्रोविजन ड्राफ्ट करने के बारे में। तो उस रीजन को उसके बारे में जब अध्ययन किया जाता है इतिहास में जाके, तो इसको हिस्टोरिकल बैकग्राउंड कहते हैं। इसके द्वारा Law मेकर्स के इंटेंट का पता चलता है कि वो उन्होंने किस वजह से ऐसे लॉज को ड्राफ्ट किया था। और इसके अलावा इसमें जो फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन होती हैं, जो जो लिए गए होते हैं उस, अ, Law को बनाने में, उनके बारे में भी पता चलता है। external aids के बारे में दूसरा point reference to reports of committees के बारे में है। जैसा कि आप सब जानते होंगे कि कभी भी अगर एक बिल बनाया जाता है, एक रेगुलेशन बनाया जाता है, तो उसके सिलसिले में कई सारी कमिटीज अपॉइंट की जाती हैं और उन कमिटीज के द्वारा जो भी काम की जाते हैं उनको रिपोर्ट के तौर पर प्रस्तुत किया जाता है। उन रिपोर्ट्स पर विचार करने के बाद ही Law बनाया जाता है। इनमें से कुछ जो सजेशंस होते हैं उनको स्वीकार किया जाता है, उनको एक्सेप्ट किया जाता है, बाकियों को नकार दिया जाता है। तो एक Law को इंटरप्रेट करते टाइम, एक Statues को इंटरप्रेट करते टाइम उसके बारे में जो भी कमेटी द्वारा जो भी उसमें सजेशन दिए गए होते हैं, जो भी एडवाइस दिए गए होते हैं, उनको भी कंसिडरेशन में लिया जाता है। Rosy versus state of Kerala के केस में सीआरपीसी के सेक्शन 200 के क्लॉज 2 को इंटरप्रेट करते टाइम उस समय की जो Law कमीशन थी उनके रिपोर्ट को कंसिडरेशन में लिया गया था। external aids का तीसरा पॉइंट जुडिशियल डिसीजन का है, जिनको हम नॉर्मल टर्म में प्रेसिडेंट्स के नाम से जानते हैं। अगर बात की जाए कॉमन Law के बारे में तो ऐसा माना जाता है कि कॉमन Law के ज़्यादातर एनेक्टमेंट्स जो होते हैं, ज़्यादातर रेगुलेशन होते हैं, वो किसी केस की वजह से, किसी जुडिशियल डिसीजन की वजह से ड्राफ्ट किए जाते हैं। इसी वजह से भारत में भी इन जुडिशियल डिसीजंस को काफ़ी इंपॉर्टेंस दिया जाता है। यहाँ पे इंडियन जुडिशरी के अलावा एक फॉरेन जजमेंट को भी काफ़ी इंपॉर्टेंस दी जाती है। यानी कि अगर इंटरप्रिटेशन के टाइम पे इंटरनल एक्ट सफिशियंट नहीं है और कहीं पर भी ऐसे जुडिशियल डिसीजन से उस Law को, उस प्रोविजन को इंटरप्रेट करने में, उनको एक्सप्लेन करने में सहायता मिल सकती है, तो बेझिझक इनकी सहायता ली जानी चाहिए। external aids के अंतर्गत आने वाला चौथा पॉइंट डिक्शनरी का है, जिसको हम शब्दकोश कहते हैं। यहाँ पे सामान्य अर्थों में ऐसा होता है कि अगर हम किसी वर्ड को लेके, किसी शब्द को लेकर उलझ जाते हैं तो उसकी मीनिंग जानने के लिए, उसका शाब्दिक अर्थ जानने के लिए हम डिक्शनरी की सहायता लेते हैं। legal फील्ड में भी ऐसे अगर किसी शब्द को लेकर मतभेद है, उसके बारे में कोई अस्पष्टता है, तो उसके बारे में legal डिक्शनरी की सहायता ली जा सकती है। पांचवा point social, political, economical, scientific developments का है, जहां पे यह बताया गया है कि एक Law के एनैक्ट करने के पहले और Law के एनैक्ट करने के बाद जो भी मेजरमेंट्स आते हैं, जो भी प्रभाव दिखते हैं, परिलक्षित होते हैं, उनको भी कंसिडरेशन में लिया जाना चाहिए, क्योंकि ये प्रभाव, ये बदलाव, ये चेंजेस एक Law को, एक Statues को इंटरप्रेट करने में, उसको समझने में, उसको एक्सप्लेन करने में काफ़ी मदद करते हैं। इसलिए कोर्ट द्वारा इंटरप्रिटेशन में अगर इंटरनल एड्स सफिशिएंट नहीं होते तो ऐसी कंडीशन में external aids के अंतर्गत इन चीज़ों को भी मेजरमेंट में लिया जा सकता है। और external aids के अंतर्गत सबसे लास्ट पॉइंट बुक्स का है, जहां पे बुक्स का हमारा मतलब वो सारी किताबें होती हैं जो कि एक legal ड्राफ्ट को बनाने में या फिर Law को बनाने में सहायता देती हैं। अगर हमारे भारत में बात की जाए तो मनुस्मृति और उसके अलावा चाणक्य की लिखी हुई अर्थशास्त्र, याज्ञवल्क्य द्वारा लिखी हुई बुक और जैमिनी महाशय द्वारा लिखी गई बुक, तो ये सारी जो बुक्स हैं ये हमारे भारत में legal ड्राफ्टिंग में काफ़ी सहायता देती हैं। तो इसीलिए अगर इंटरप्रिटेशन में आवश्यकता पड़ती है तो इन बुक्स की, इन पुस्तकों की भी सहायता ली जा सकती है। और इसके अलावा जर्नल्स, रिसर्च पेपर और आर्टिकल्स जो कि Law के फील्ड में एक्सपर्ट जो लोग होते हैं या फिर किसी अदर फील्ड में, रिलेटेड फील्ड में एक्सपर्ट जो लोग होते हैं वो प्रकाशित करते हैं, पब्लिश करते हैं, उनकी भी सहायता एक Law को इंटरप्रेट करने में, उनको व्याख्या करते टाइम ली जा सकती है। तो ये था इंटरप्रिटेशन ऑफ Statues के अंतर्गत दिया गया external aids के अंतर्गत क्या-क्या पॉइंट्स आते हैं, इनके टाइप्स क्या हैं, इनकी मीनिंग्स क्या हैं और इनसे related important cases. I hope आपको ये सारे ही पॉइंट्स अच्छे से समझ में आ गए होंगे। बाकी के Law से रिलेटेड वीडियोस, पॉइंट्स, टॉपिक्स और जजमेंट्स के लिए बने रहिएगा हमारे साथ। नमस्कार।